ये तस्वीर उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री योगी आधित्यनाथ ने ट्वीट की है तस्वीर में योगी प्रदान मंत्री मोधी के साथ दिख रहे हैं PM और योगी दोनों एक दूसरे के साथ हैं PM ने योगी के कंधे पर अपना हात रख रखा है जिद है एक सूर्य उगाना है अंबर से उचा जाना है एक भारत नया बनाना है ये ट्वीट है उत्ते प्रदेश के मुखे मंतरी योगी आदित्यनाथ का और इस ट्वीट में इस कविता के साथ साथ उन्होंने प्रधान मंतरी मोधी के साथ अपनी एक तस्वीर भी डाली है और दोनों ने एक तरह से एक प्रण लिया है नया भारत बनाने का और जिद है एक सूर्य उगाने का ये कुछ पंक्तियां हैं जो लिखी है योगी आदित्यनाथ ने अपने ट्वीट के साथ रणवीर मेरे सहयोगी हमारे साथ इस वक्त लाइब जुड़ गए है लखनाउ से सीधा उनके पास चलते हैं रणवीर कई मायनों में ये तस्वीर काफी एहम है योगी आदित्यनाथ ने इस कविता के जरिए ये भी साफ किया है किस तरह से एक मकसद है एक अमबिशन है जि प्रदेश के मुखे मंतरी योगी आदित्यनाथ देखें ये महज एक तस्वीर नहीं है बलकि एक संदेश है संदेश उन लोगों के लिए जो गाहे बगाहे ये कहते रहते हैं कि यूपी में सीयम का चेहरा बदल सकता है यूपी में प्रदान मंतरी जो हस्तक्षेप करते हैं मुखे मंतरी को कई बार कुछ लोग कहते हैं पसंद नहीं करते हैं दोनों में अन्बन है तमाम तरह कि अटकले कयास बाजियां होती हैं और राजनितिक गलियारों में चर्चा की जाती है कि प्रदान मंतरी आए तो वो मुख्यमंत्री का चेहरा ही आगे करके बीजेपी लड़ने जा रही है और आगे एक जो नया सूरज उगाने की बात हो रही है कि आने वाले विदानसबा चुनाओं में पिछला जो इतिहास है उस इतिहास को दोहरा करके बीजेपी फिर से सत्ता में आए फिर से सरकार बनाए और योगी के साथ सथ मुधी के हाथ मजबूत हो इस तरह के एक संकेद लेकि कोशिश है और इस संकेद में देखिए कि टरीके से एक गंभीर मुद्रा में बाता हुए हुए प configure रिखाई दे रहे हैं और प्राइबन्त्री का हाद जिस तरीके से मुख्यमंत्री के कंदे पर है वो बताता है कि प्रतान मंत्री का भरोसा है और जो उनकी नसदीकिया और वो नसदीकियां बताती है राजनीती में जो अटकल बाजियां और कयास बाजियां थी कि इस दोनों में अन्बन है उस तरह का कुछ नहीं है और सब को सामाने है और चुनाव प्रदान मंतरी के पूरे सहयोग से मुख्य मंतरी का चेहरा आगे करके लड़ा जाएगा जी अब को रखे आगे अब करण झाल झाल